हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर अनुकूल कुमार और आप यहां पर देख रहे हो लेक्चर नंबर 4, जिसमें यहां पर हम आज से VRay स्टार्ट करेंगे और इसके अंदर सारे मटेरियल के प्रॉपर्टी को डिटेल में समझेंगे। वेल, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, बेल आइकन का दबा दो ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट है वो आपको मिलते रहे। तो यस, यहाँ पर मैंने इंस्टॉल किया है यहाँ पर VRay 6, जैसा कि डे 1 से आपको मैं बता रहा हूँ। प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी है तो जरूर जाके देखें, जिसमें हमने कैसे कैमरा एंगल सेटअप करना है लेक्चर 3 में कवर किया था, और बाकी 1 एंड 2 में हमने इसकी पूरी ज्योमेट्री बनाई थी जो अपने पीछे मॉडल देख रहे हो। ठीक है, चलिए सो अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। वैसे तो काफी सारे मटेरियल्स इसमें ऑलरेडी मैंने असाइन कर दिए हैं लाइक this, but यहाँ पर असाइन करने में तो टाइम लगता है, इस वजह से यहाँ पर मैंने असाइन कर दिए थे ताकि आपका भी टाइम सेव हो। यहाँ पर मेरा मेन मोटो है आपको डिटेल में मटेरियल की प्रॉपर्टी को समझा देना, ठीक है, कैसे क्या फंक्शंस काम करते हैं। तो आ, सबसे पहले ऐसा आप ऑन कर लोगे अपना एसेट एडिटर। जो नहीं जानते यहाँ पर आप देखिए इस तरीके का टॉगल दिखता है, ये लंबा सा। आपको सबसे पहले एसेट एडिटर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख पाएंगे आपके पास कुछ 5 ऑप्शंस हैं जिससे आपका ये पूरा ऐसा काम करता है, ठीक है। बट यहाँ पर हमारा जो मेजर मटेरियल वाला पार्ट है वो आज का हमारा इससे कवर हो जाएगा, ठीक है। सो आप इसके ऊपर ऐसा पूरा फोकस रखेंगे। क्या करना है यहाँ पर, सिंपल है, आपको सिंपली राइट क्लिक करना है। काफी सारे मटेरियल्स हैं, आप दो पल के लिए इनको भूल जाए कि और भी नीचे मटेरियल्स हैं। अभी आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर जेनरिक से मतलब होना चाहिए। सो यस, यहाँ पर जेनरिक के अंदर आने के बाद अब यहाँ पर आ, क्या करना है, राइट साइड में एक छोटा सा ऐसा एरो दिख रहा है, देखो ऐसा है ना, क्लिक करोगे तो ये ओपन होगा। इसके अंदर कुछ प्रॉपर्टीज है, इसको मैं फटाफट से इन शॉर्ट में क्लियर करवा देता हूँ। डिफ्यूज क्या है, जो भी आप बाहर से आउटसोर्स मटेरियल लाते हो वो यहाँ पर आप डालोगे। सिंपली इस पे क्लिक करना है, अभी मैं बताऊंगा अभी। आप यहाँ पर सिंपली क्लिक करेंगे, फोल्डर अपना ओपन करेंगे जहां पर भी आपका लोकेशन है, फाइल सेलेक्ट करेंगे और फाइल का फॉर्मेट जेपीजी या फिर पीएनजी फॉर्मेट पे होना चाहिए, ठीक है। ये मेजर जो है हमें इसी इमेज फॉर्मेशन में मिल जाती है। कोशिश करें कि आप इसके अंदर अपने इमेज फाइल को रखें। उसके बाद आता है रिफ्लेक्शन। तो रिफ्लेक्शन क्या होता है कि एक कोई भी सरफेस है, अगर आप उसके आर पार नहीं देख पाते तो जो भी उससे लाइट टकराती है वो उस सरफेस से लाइट बाउंस करती है और उसकी वजह से आप उस सरफेस पे रिफ्लेक्शन देख पाते हैं। वो टर्म आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। रिफ्लेक्शन का मतलब क्या होता है, अगर कोई ऑब्जेक्ट है जिसके आप आर पार देख पाते हो, लाइक आपका ग्लास हो गया है ना, तो ग्लास के आर पार देख पा रहे हैं तो that means वहां पर एक ट्रांसपेरेंसी आ रही है, है ना, वो प्रॉपर्टी के लिए आप यहाँ पर रिफ्लेक्शन का यूज करेंगे। तो ये जो तीनों मेजर पार्ट है ये बहुत ज्यादा जरूरी है। कोट होता है अगर आपको एक्स्ट्रा रिफ्लेक्शन डालनी है तो जैसे अगर आपने कभी सुना हो कि लकड़ी का काम चल रहा है और उसके ऊपर पॉलिश हो रही है, सो हम बोलते हैं ना एक और एक्स्ट्रा कोट डाल दो, या फिर पेंटर है पेंट कर रहा होता है और हम बोलते हैं ये थोड़ा सा फीका लग रहा है, आप एक और कोट डाल दीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस कंसेप्ट को याद भी रख सकते हैं। बात करते हो ओपेसिटी, तो ये हमारे स्कोप में नहीं है और इसको ऐसा यूज नहीं करना है। बम्प क्या होता है, बेसिकली काफी सरफेस पे आप देखते होंगे कुछ उबड़ खाबड़ सा फील होता है। अगर मैं आपकी आंखों पे पट्टी बांधूं तो बेसिकली आपको मैं एक सरफेस टच करवाऊं तो आप बता दोगे कि वो अगर प्लेन है तो दैट मीन्स वो एक पैटर्न है, और अगर वो एक उबड़ खाबड़ सा ऐसा लग रहा है उसमें वेरिएशन है लेवल वाइज, तो वो आपका टेक्सचर में काउंट होगा। और अगर आपको टेक्सचर वाला फील देना है तो उसलिए आप यहाँ पर बम्प यूज करेंगे, और बम्प कभी भी आपका black and white source file में होना जरूरी है। आपको एक और वीडियो में सजेस्ट करता हूँ गाइज, अगर आप यहाँ पर सीखना चाहते हो या फिर मैं यूँ कहूँ देखना चाहते हो कि VRay 6 के अंदर क्या-क्या नए फीचर्स ऐड हुए हैं, तो ऊपर आई बटन हाईलाइट हो रहा है, इस वीडियो के बाद आप जरूर उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं। सो आपको ये क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से ये फंक्शंस काम करते हैं। तो अब हम जो है आगे स्टार्ट करते हैं। वेल, कभी भी अगर आप राइट क्लिक करके जेनरिक मटेरियल क्रिएट करते हो तो आप यहाँ पर सेम ऐसा ही हर बार रिजल्ट देखोगे, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ बिटमैप पर जाना है, यहाँ देखिए बिटमैप आ रहा है, आप इस पे क्लिक करके जहां पर भी आपको वो पर्टिकुलर फोटो है आप उसको ऐसा सेलेक्ट कर लोगे, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद वो ऐसा विजुअल हो जाएगा यहाँ पर। फिलहाल अभी मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ तो आपको एक और सोर्स दिखाता हूँ। वेल, यहाँ पर देखिए, अगर मैं इस ब्राउन कलर वाले शेड को चूज करता हूँ जो हमारे बिल्डिंग पर अप्लाइड है, इसीलिए देखो आपका टाइम बचे, मैं नहीं चाहता कि टाइम वेस्ट हो, यहाँ पर मैं एक एक करके अप्लाई करूँ, है ना। सो, अभी आगे हम ग्लास मटेरियल के ऊपर भी बात करेंगे, सो बस बने रहिए। वीडियो पसंद आ रही तो लाइक जरूर करें। वेल, यहाँ पर टेक्सचर स्लॉट पर क्लिक करने के बाद देख सकते हो यहाँ पर एक इमेज लगी हुई है एंड यहाँ पर ये वेट्रीफाइड टाइल है जो एक्सटीरियर में यूज होती है। एंड उसके बाद यहाँ पर शाइन देने के लिए मैंने रिफ्लेक्शन का यूज किया था। आपको मैंने अभी कुछ देर पहले बताया कि रिफ्लेक्शन हमारे ऑब्जेक्ट के ऊपर लाइट स्कैटर करवाने में हेल्प करती है। वेल, यहाँ पर देखिए इसका ये कलर है और यहाँ पर ये जो कलर होगा हमेशा याद रखिए आपको सिर्फ इसी टोन में प्ले करनी है। ये ब्लैक लोगे तो आपको बिल्कुल भी रिफ्लेक्शन देखने को नहीं मिलेगा। ग्रे का मतलब ठीक है 50% और व्हाइट का मतलब 100%। वेल, आपको एक बार परफॉर्म करके भी इसको दिखा देते हैं। देखो अगर मैंने इसको फुल किया तो आप ऊपर देख पाओगे ये कितना ज्यादा रिफ्लेक्टिविटी हो रहा है। अगर मैंने इसको कम कर दिया तो ये इस तरीके से आपका शाइन कम आ रहा है इसके ऊपर। अगर आप चाहते हो कि एकदम 100% आए तो आपको यहाँ पर इस ग्लॉसीनेस को भी वन पर रखना होगा। जितना जितना आप इसको डल करोगे उतना आपके मटेरियल के ऊपर जो ग्लॉसीनेस का पार्टिकल है वो आपका ब्लर होने लगेगा। सो, फिलहाल अभी के लिए यहाँ पर हम यूज करेंगे 0.7 और यहाँ पर शाइन थोड़ा सा कम मैं कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ पर सबसे अच्छा तरीका इसके लिए ये है कि एक पर्टिकुलर मटेरियल को आप अपने सामने रखिए और उससे आप इसकी एनालिसिस कीजिए।
तब आपको ज़्यादा क्लियर होगा कि कितने रियलिस्टिक लेवल पर आप पहुंच पाए। एंड आफ्टर दैट यहाँ पर आपके पास एक थ्री डॉट्स दिख रहे होंगे, अगर आप इस पर क्लिक करते तो इन मटेरियल्स में आप शिफ्टिंग कर सकते हो। लाइक like, अभी ये एक जेनरिक मटेरियल की तरह सेलेक्ट है, बट इसको मैं एज अ वॉल अप्लाई करने जा रहा हूँ। तो आप यहाँ पर एज अ वॉल इसको सेलेक्ट कर सकते हो और अभी देखो एक वॉल के ऊपर ये अप्लाई करता हुआ दिखा रहा है। सेम उसी तरीके से अगर मैं इसको वॉल क्लोजअप एक नया आया है जो इसमें, तो अभी आप क्लोजअप भी देख पा रहे हो। ग्राउंड पर अगर, अगर आपको लगाना है तो आप ग्राउंड पे भी इसको ऐसा फील कर पाएंगे। तो ये काफी इंपॉर्टेंट फंक्शन है और फीचर है जो मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है। वेल, इसके अंदर मैंने और कोई भी डिटेल्स यूज नहीं की है। बात करते हैं यहाँ पर दूसरे एक और मटेरियल की। तो यहाँ पर देखिए अभी इसका नाम यहाँ पर ग्रे है, है ना। अभी जो इससे पहले देख रहे थे वो था ब्राउन, ये है ग्रे वाला। बट आप देख पा रहे हो इसका जो पर्टिकुलर शाइन है वो 100 है। एंड एक चीज नोटिस करने वाली, इसका जो कलर है ये यहाँ पर ब्राउन है बट यहाँ पर ये ग्रे दिख रहा है। सो, इसके लिए आप यहाँ पर ये देखिए मटेरियल पैनल में यहाँ पर आ जाएंगे, मटेरियल को आप एक्सटेंड करोगे एंड एक्सपेंड करने के बाद यहाँ पर आपके पास एक मैच कलर ऑन स्क्रीन का ऑप्शन है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे आप यहाँ जो भी कलर है आप उनको सेलेक्ट करके सेम उसी कलर से मैचअप करवा सकते हैं, जो कि बहुत ज्यादा मजेदार हो जाती है। वेल, यहाँ पर यार वीडियो फिर से मैं बोल रहा हूँ पसंद आ रहा है तो लाइक करिए, और दिक्कत आ रही है कोई भी डाउट है तो आप ऐसा कमेंट जरूर करें, ठीक है। सो यहाँ देखिए अभी मॉडलिंग करने में मुझे इशू आ रही है, मतलब मटेरियल अप्लाई करने में ये जो ग्रे ग्रे सा दिख रहा है। सो लास्ट वीडियो में आपको मैंने बताया था कैसे आप यहाँ पर टैग्स यूज कर सकते हैं, और देखिए हमारा प्रॉब्लम किस तरह रिजॉल्व होता है। चलिए आपके सामने यहाँ पर एक मटेरियल बनाकर दिखाता हूँ मैं, ग्लास मटेरियल कैसे बनती है। काफी आसान है। यहाँ पर एक जेनरिक मटेरियल वापस से क्रिएट करेंगे, इसका नाम यहाँ पर हम चेंज कर रहे हैं डबल क्लिक करने के बाद। यहाँ पर मैं कर रहा हूँ एक रेलिंग है, तो रेलिंग यानी आर ग्लास लिख दिया है मैंने। एंड उसके बाद यहाँ पर मैं टेक्सचर स्लॉट पे कुछ भी नहीं डालूंगा बिकॉज ग्लास मैं प्लेन रखने जा रहा हूँ। यहाँ पर रिफ्लेक्शन को मैं कर दूंगा फुल एंड साथ ही साथ रिफ्लेक्शन। अब जब मैं रिफ्लेक्शन को यूज करूंगा आप देख सकते हो किस तरीके से ट्रांसपेरेंट हो रहा है। वेल, यहाँ पर फटाफट से मैं इस मटेरियल को यहाँ अप्लाई कर दूंगा। जस्ट अ मिनट, ये देखिए हमारा पूरा सेलेक्ट है, राइट क्लिक किया एंड अप्लाई टू किया। इसका एडवांटेज क्या होता है, देखिए सब में अप्लाई हुआ है, रीजन बीइंग ये एक कंपोनेंट है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो अभी आपको प्रीव्यू यही से मालूम पड़ेगा कि बाकी सेटिंग्स और क्या कर सकते हैं हम लोग। तो देखो रिफ्लेक्शन की वैल्यू थोड़ा सा कम कर देना, हल्का सा ऐसा ट्रांसपेरेंसी ज्यादा नहीं होता। आप एक इंडिविजुअल फाइल में करोगे ना प्रैक्टिस, या फिर ऊपर आई बटन हाईलाइट हो रहा है वहां पर भी एक वीडियो मैंने बनाई थी ग्लास के ऊपर, उसको जरूर चेकआउट करें, आपका ग्लास का कंसेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो रिफ्लेक्शन है ना, रिफ्लेक्शन के अंदर यहाँ एक ऑप्शन है कॉल्ड रिफ्लेक्शन आईओआर। ये बेसिकली आपके ग्लास की स्ट्रेंथ को बढ़ा देगा। जैसे यहाँ पर मैंने 3.5 किया तो आप लोगों को मैंने पिछले क्लास में दिखाई थी एक रेंडर इमेज सेम इसी मॉडल की, सो उसमें आपने देखा था ना हैंड रेल से, हैंड रेल पर जो ग्लास लगी थी उसमें अगर मैं देख रहा था तो वो ट्री की रिफ्लेक्शंस कैप्चर कर पा रहा था। सो उस तरीके के इम्पैक्ट डालने के लिए आप यहाँ पर इस आईओआर वैल्यू को इंक्रीज करेंगे और वहाँ यहाँ आप प्रीव्यू में भी देख पा रहे हैं एक छोटा सा एक वैल्यूएबल नोट, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कैसे कुछ ये बेसिक से मटेरियल जो इसके ऊपर मैंने अप्लाई किए ये आएंगे। बात करते हैं क्या VRay हमें ऑफर करता है कुछ प्रीसेट मटेरियल्स, तो यस बिल्कुल करता है। उसके लिए जैसे हमने यहाँ पर लेफ्ट सॉरी राइट साइड पे एक्सटेंड किया था, अब इस टाइम पर हमें लेफ्ट साइड पर इसका एक्सटेंड करना है। पहले यहाँ पर ब्राउज मटेरियल इन कॉस्मोस का एक ऑप्शन आएगा अगर आप VRay 6 यूज कर रहे हैं। VRay 5 के अंदर आप सारे मटेरियल्स को यहीं पर देख पाते हैं। जो भी आपको पर्टिकुलर सर्च करना है या मटेरियल डाउनलोड करना है वो यहाँ पर आप कर सकते हैं। देख सकते हो मैंने सारे मटेरियल फिलहाल ऑफलाइन कर रखे हैं। ग्लास के भी काफी अच्छे अच्छे पैटर्न्स मिल जाते हैं लाइक दिस, यहाँ पर भी देखिए। सो इस तरीके से आपको यहाँ पर पूरी लाइब्रेरी है। ऑल्दो यहाँ पर अगर मैं क्लिक कर रहा हूँ मेन सोर्स के ऊपर, मटेरियल्स के ऊपर, तो यहाँ पर मटेरियल पे जाने के बाद आप इसको एक्सटेंड करेंगे तो यहाँ पर भी आपके पास मिल जाते हैं। लाइक डायरेक्टली आप मेटल अगर डालना चाहते हो, है ना, मेटल कहाँ पर यूज करना है मेरे को, जैसे एल्यूमिनियम आप यहाँ पर देख पाएंगे इनके ऊपर अगर है ना ये शेड है, रेलिंग है, इनके ऊपर तो डालना है ना हमें। सो इस केस में आप यहाँ पर क्या करेंगे, सिंपली आप इनमें से कोई भी जो आपको समझ में आता है वो आप यहाँ पर चूज कर लेंगे। अदरवाइज एल्यूमिनियम का मटेरियल बनाना इतना मुश्किल भी नहीं है। कैसे बनता है ये डायरेक्टली हम समझ ही लेते हैं। राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पर मैंने इसको ALM कर दिया, hit enter, grey panel open हुआ है। आफ्टर दैट सबसे पहले आप सोचो आंख बंद करके आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। तो जो हमारा रिफ्लेक्शन है वो हमेशा फुल होगा, यस ऑफ कोर्स। एंड उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है कॉल्ड रिफ्लेक्शन IOR। जैसे आप इसको ऑन करते हो, है ना, आप इसके IOR को तो एडजस्ट कर ही पाओगे, बट अगर आपने फ्रेशनल को ऑफ कर दिया तो ये एज अ मिरर काम करता है। यहीं पर मेन गेम है। IOR तो भूल भी जाओ, इसको ना यूज करो तो भी चलेगा। देखो तरीके बहुत सारे हैं। फ्रेशनल को मैंने ऑफ किया, मुझे एल्यूमिनियम बनाना है, तो आप ऑब्वियसली एक एल्यूमिनियम फ्रेम में अपना फेस नहीं देख पाते, राइट। सो दैट्स मीन हमें यहाँ पर इसको ब्लर करना है और ब्लर करने के लिए मैं यहाँ पर इस ग्लॉसीनेस पैनल का यूज करूंगा। सो आपने देखा कितना ज्यादा आसान है यहाँ पर बाकी सारे मटेरियल्स के साथ भी प्ले करना। सो यार अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक जरूर करें। वेल यहाँ पर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना भी बेहद जरूरी है और अपडेट्स पाने के लिए तो बेल आइकन भी दबाना है। सो बहुत सारे काम आपको भी है तो आप उनको जरूर फिलअप करें। वेल आगे बढ़ने पे हम लोग बाकी और लाइटिंग की सेटिंग, बाकी और सेटिंग्स के बारे में भी जरूर बात करेंगे। जब तक के लिए चलते हैं, thank you for watching this video, good bye.